हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। Redmi Note 5 Pro के लिए यार Gladiator OS का लेटेस्ट बिल्ड आया है। नाम ही अजीब है, सुनते ही मतलब अजीब लगता है, लेकिन आपको इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं और रोम की परफॉर्मेंस आपको इसमें कैसी देखने को मिलती है उसके बारे में बात करेंगे। तो यार मैंने इसका यूज़ भी किया है रोम का, काफ़ी अच्छा रोम मैनेजमेंट इसमें आपको मिल जाता है। और इसकी ऐप वॉलेट की बात करूँ तो आपको इसमें ऐप वॉलेट आपको इसमें इस तरह का 12.5, 12.6 का जो मिलता है Xiaomi के फ़ोन में, वैसा आपको इसमें देखने को मिल जाता है। लेकिन रोम की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी और काफ़ी स्मूथनेस इसमें आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि मैं आपको दिखाऊँ इसकी सेटिंग वगैरह में, तो आप देख सकते हो काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्स है, इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, काफ़ी स्मूथ यूआई है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, मैंने इसका यूज़ भी किया है तो किस तरह की आपको इसमें प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। लेकिन इसमें आपको प्ले स्टोर जो सर्टिफाई नहीं है, कंफर्टेबल इसमें आपको देखने को मिलता है। लेकिन फ़ोन पे वगैरह जो भी आप सर्विस वगैरह करते हो वो आपको यूज़ कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत तो नहीं होगी। कभी कभार दिक्कत हो जाती है, लेकिन सेफ्टी नेट पास आपको प्रॉपरली इसमें देखने को नहीं मिलता है। तो कंट्रोल सेंटर की बात करें तो कंट्रोल सेंटर आपको इसमें इस तरह का देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। इसमें मीडिया बार का ऑप्शन इसमें फिलहाल आपको नहीं दिया गया है। अब इसके मैं पावर मेन्यू वगैरह की बात करूँ तो पावर मेन्यू वगैरह आपको इस तरह से देखने को मिल जाता है। और volume up volume down button की बात कर लेता हूँ तो यहाँ पे आप देख पाओगे कलर वाला यूआई आपको इसमें देखने को मिल जाता है और यहाँ पे साइलेंट और डीएनडी मोड आपको मिलता है। तो काफ़ी अच्छा यूआई देखने को मिलता है, जो आपको कलरफुल देखने को मिल जाता है। अब सेटिंग में चलते हैं, सेटिंग में आपको क्या कुछ नया देखने को मिलता है तो यहाँ पे आपको इसकी सेटिंग देखने को मिल जाती है अबाउट फोन की, जो कि आपको इस तरह से डिवाइस नेम वगैरह आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको इसका वर्जन वगैरह देख सकते हो और एंड्रॉइड 11 के ऊपर ये रोम बेस्ट है। और स्पेक्स में जाओगे तो यहाँ पे आप इसको देख पाओगे आराम से, एंड्रॉइड 11 के ऊपर रोम बेस्ट है। और नीचे आपको यहाँ पे देख सकते हो फरवरी का लेटेस्ट आपको सिक्योरिटी पैच मिल जाता है। और कर्नल की बात करें तो आपको इसमें वी थर्टीन का मिल जाता है, जो कि काफ़ी लेटेस्ट है। हर रोम में आजकल यही आ रहा है, तो काफ़ी अच्छा कर्नल है। आप इसको अपग्रेड भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो, कर्नल की कोई बात नहीं, आपका मनपसंद कर्नल कर सकते हो। तो कैसे करना उसका वीडियो भी चैनल के ऊपर है, तो आप जाकर देख सकते हो। तो इस तरह से है। और डिवाइस आपका इसमें इंक्रिप्टेड रहने वाला है, कैसा रहने वाला वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। अगर वीडियो यार पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके एक लाइक शेयर से थोड़ा सा मोटिवेशन हमें मिल जाता है। तो यहाँ पे आप जाओगे तो आपको इसका सेटिंग का यूआई आप जो भी है पूरा देख सकते हो। आपको इसमें कलरफुल इस तरह का आपको इसमें देखने को मिल जाता है। और उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पे सिम नेटवर्क टाइप की, तो आपको यहाँ पे देख सकते हो वोल्टी का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि आपको ऊपर दिख रहा है। तो पूरा आपको इसमें इस तरह का सेटिंग मिल जाता है सिम नेटवर्क का, आप देख सकते हो। डाटा यहाँ से भी आप ऑन कर सकते हो और यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग भी इसमें देखने को मिल जाती है, जो कि डाटा रोमिंग हो गया, मोबाइल नेटवर्क टाइप का, ये भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे गैसेस के ऊपर भी आपको यूआई देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं जैसे गैसेस यूज कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पे एकदम कलरफुल का यूआई देखने को, एनिमेशन देखने को मिल रहा है।
उसके बाद में नीचे आपको वाईफाई वगैरह ब्लूटूथ प्रॉपरली वर्क कर रहा है, कोई भी इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे आप टॉगल्स वगैरह देख सकते हो, काफी अच्छा आपको कलरफुल का इसमें यूआई देखने को मिल रहा है। सभी में आपको यहाँ पे इस तरह का आपको यूआई देखने को मिल रहा है, तो काफी अच्छा इसमें आपको मॉडिफिकेशन मिल जाता है। और बात करते हैं और इसमें आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है। तो नीचे आप जाओगे तो आपको यहाँ पे कनेक्टिंग शेयरिंग वगैरह का आपको मिल जाता है, जो कि वॉइस स्पॉट वगैरह हो गया, कास्ट वगैरह का ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको क्रोम बुक वगैरह, ये आपको यहाँ पे एंड्रॉइड ऑटो वगैरह, ये आपको सारे फीचर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी अच्छी रोम है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, टेलीग्राम में भी है इसकी लिंक, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। फ्लैश का मेथड सेम ही रहेगा जो आप अदर रोम करते हो। अब इसमें आपको एओडी का फीचर्स भी मिलता है, जो कि आप इसमें देख सकते हो। आपको कस्टम डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलता, जो फ्री इंस्टॉल है वही आप इसमें यूज कर पाओगे। यहाँ से आप क्लॉक स्टाइल भी इसमें आप चेंज कर सकते हो। नीचे आप आइकन पैक्स भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। और यहाँ से आप इस स्टाइल्स में जाओगे तो आपको बहुत सारी इसमें आपको फोर टाइप के क्लासिक और लिमिटलेस सारे आपको मिल जाते हैं। लाइब्रेरी की बात करें तो आपको यहाँ पे लाइव वॉलपेपर जो एमुलेट है डिस्प्ले के ऊपर आता है, सुपर वॉलपेपर बोलते हैं इसको, ये भी आपको मिल जाता है। और प्री इंस्टॉल भी आपको इसमें वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो प्री इंस्टॉल वॉलपेपर भी आपको बहुत सारे मिल जाते हैं जो Xiaomi के हैं, सारे इसमें आपको दिए गए, कोई इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आपको इफेक्ट भी मिल जाता है, यहाँ पे आपको देख सकते हो काफ़ी सारे नोटिफिकेशन इफेक्ट वगैरह मिल जाता है, ये आप यहाँ पे देख पाओगे। यहाँ पे फॉन्ट साइज वगैरह ये आपको सब कुछ इसमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद में और चलते हैं आपको नीचे से सेकंड में आपको दिखाते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का, जैसे मैंने आपको दिखाई दिया, लेकिन आपको यहाँ से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑन करने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। नोटिफिकेशन का भी आपको अलग ही दिया गया है वापस ऑप्शन। स्लिप वगैरह, double tap to wake screen काम कर रहा है, पावर मेन्यू एक्सेस भी एकदम अच्छे से है और क्लॉक फॉर्मेट चेंज कर सकते हो। साइड पैनल शॉर्टकट भी आप इसमें बना सकते हो, वेदर वगैरह कैलेंडर का आपको जो भी चाहिए। चार्जिंग एनिमेशन की बात करें तो आपको इसमें थ्री टाइप की देखने को मिल जाती है। नीचे आपको पॉकेट मोड, पासवर्ड एंड ये आपको मिल जाता है। उसके बाद में यहाँ पे डिस्प्ले पे आप जाओगे तो आपको यहाँ पे डार्क मोड हो जाता है और उसके बाद लाइट मोड। यहाँ पे आप इसका शेड्यूल वगैरह भी सेट कर सकते हो। अगर आपको इसका शेड्यूल सेट करना है, किस टाइम को डार्क मोड इनेबल करना है या डिसेबल करना है, तो काफ़ी अच्छा फीचर है यार ये। और brightness level, reading mode, colour और यहाँ पे आपको रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपको देख सकते हो sixty hertz, ninety hertz, one twenty hertz तीनों इसमें आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आप सिक्सटी हर्ट्स पे करोगे तो मतलब थोड़ा सा तो यार मुझे फर्क लगता है कि जैसे सिक्सटी हर्ट्स आप नाइन्टी हर्ट्स या करते हो तो थोड़ा सा डिस्प्ले में थोड़ी सी स्मूथनेस लगती है। कोई कहते हैं कि काम नहीं करती है इस तरह से, मतलब तो थोड़ा सा तो यार कुछ है डिफरेंट तो लग ही जाता है। तो डिस्प्ले में आप नीचे देख पाओगे यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, वापस कंट्रोल सेंटर स्टेटस बार का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पे अल्टी वगैरह आइकन का है जो आप देख सकते हो ऑलरेडी है यहाँ पे। और स्पीड कनेक्शन वगैरह आप यहाँ से इनेबल कर पाओगे। और बैटरी इंडिकेटर की बात करें तो आपको काफ़ी अच्छे इसमें मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो बैटरी इंडिकेटर आपको इसमें चेंज भी मिलते हैं, थीम्स के ऊपर है जो आपको अलग अलग मिल जाते हैं। जो भी आपको पसंद है सिंपल से आप इसको अलाउ कर सकते हो। हाइड नॉच का भी मिलता है आपको, दोनों इसमें मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाओगे। और नीचे आपको यहाँ पे आप ऐप्स इंडिविजुअल इसमें भी आप नॉच का हाइड वगैरह कर पाओगे।
और उसके बाद में यहाँ पे बात कर लेते हैं, आपको यहाँ पे मैं दिखा लेता हूँ डिस्प्ले तो मैंने आपको दिखा ही लिया है, यहाँ पे आपको डार्क मोड कर लेता हूँ। और ये आपको इसके साउंड वाइब्रेशन का, तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी यूआई देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको नोट्स का ऑप्शन नहीं दिया गया। और यहाँ पे आपको इसमें नीचे जाओगे तो आप देख सकते हो शेड्यूल वगैरह, रिपीट कॉल्स वगैरह, ये आपको सारे फीचर्स यहाँ पे आपको दिए गए। प्रोफाइल, वीडियो, इनकमिंग कॉल्स हो गया, एडिशनल सेटिंग भी मिल जाता है जो कि आप यहाँ से डायल पैड ट्यून हो गया, screen locking, unmute sound, uninstalling app sound, सारे आप यहाँ से इसको ऑन ऑफ वगैरह यहाँ से आप कर पाओगे। यहाँ पे साउंड इफेक्ट की बात करता हूँ मैं, तो आप यहाँ पे देख पाओगे Xiaomi का अगर हेडफोन है आपके पास तो आप उसको यूज़ करके म्यूजिक का काफ़ी मज़ा आप यहाँ से ले पाओगे। उसके बाद में कंट्रोल सेंटर की इसमें मतलब जो नोटिफिकेशन की बात करूँ तो आप देख सकते हो यार यहाँ पे ऐप्स नोटिफिकेशन का भी आपको दिया गया है और नोटिफिकेशन शेड MIUI Android का मिल जाता है और एक्सपेंड टू टॉप नोटिफिकेशन का भी फीचर्स आपको इसमें दिया गया है। नीचे आपको वापस यहाँ पे इफेक्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। कंट्रोल सेंटर की बात करें तो कंट्रोल सेंटर आपको ओल्ड वाला भी मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख पाओगे, और नया वाला भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छे आपको इसमें फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और स्मार्ट होम का भी ऑप्शन मिलता है। नीचे आपको स्टेटस बार का वापस देखने को ऑप्शन इसमें मिल जाता है। अब बात करते हैं थोड़ी होम स्क्रीन की, तो यहाँ पे आपको डिफॉल्ट लॉन्चर मिलता है जो कि लेटेस्ट है, आप यहाँ पे देख पाओगे। और नीचे आपको होम स्क्रीन में आप यहाँ पे जाओगे तो आपको दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं। या क्लासिक विथ आपको ऐप ड्रॉ दोनों मिल जाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आप इसका यूज कर सकते हो। बैकग्राउंड कलर चेंज करो, स्क्रॉलिंग वगैरह सब कुछ आप यहाँ से होम स्क्रीन में इसका कस्टमाइजेशन आप कर पाओगे। नीचे आप देखोगे तो आपको यहाँ पे आपको होम स्क्रीन सर्च बार का भी ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप इसको इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे आप जाओगे तो आपको देख सकते हो गूगल का मिल जाता है, एक नॉर्मल वाला मिल जाता है, जो भी आपको पसंद है सिंपल सी अलाउ करोगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे आपको यहाँ पे इस तरह का मिल जाएगा, तो काफी प्यारा लगता है, काफी एकदम खूबसूरत भी देखने में लगता है। उसके बाद में आप यहाँ पे देखोगे double tap to lock screen का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। नीचे आपको होम स्क्रीन लेआउट वगैरह और आइकन पैक्स हो गया, यहाँ पे आपको मैंने दिखाई दिया है। हाइड ऐप आइकन और ग्लोबल आइकन एनिमेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको अरेंज रिसेंट वर्टिकल हॉरिजेंटल दोनों आपको मिलते हैं, तो काफी अच्छा है, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। शो मेमोरी स्टेटस का भी ऑप्शन मिल जाता है, ऐप कलर प्रीव्यू का भी मिल जाता है। तो ये आपको इसमें फीचर्स मिलते हैं। आप नीचे जाओगे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में तो आपको फेस अनलॉक वगैरह काफ़ी फास्ट है। फिंगरप्रिंट में आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आपको देख सकते हो काफ़ी फास्ट मिलता है। इसकी एनिमेशन भी देखिए जो इसका एकदम देख सकते हो काफ़ी शटर स्पीड फास्ट है। जैसे आप इसको टैप करोगे एकदम हो जाता है, काफ़ी फास्ट है। फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक भी काफ़ी फास्ट है। इमरजेंसी एसओएस ये आपको सारे इसमें मिल जाते हैं फीचर्स। ये रोम आप डेली ड्राइव में यूज़ कर सकते हो। मुझे इसमें कोई इतना बग्स देखने को नहीं मिला, मतलब एकदम है। प्ले स्टोर सर्टिफाई को छोड़ के बाकी सब कुछ इसमें ठीक ठाक है, आप इसका यूज़ कर पाओगे। प्राइवेसी प्रोटेक्शन आपको यहाँ मिल जाएगा, प्राइवेट स्पेस वगैरह, ऐप्स लॉक हाइड वगैरह आप यहाँ से कर पाओगे।
अब बात करते हैं बैटरी परफॉर्मेंस की, तो बैटरी का फिलहाल आपको इसमें ओल्ड वाला ही देखने को मिलता है, MIUI 13 का नहीं मिलता है, जो कि आप अल्ट्रा बैटरी सेवर और बैटरी सेवर यहाँ से इनेबल कर पाओगे। और नीचे आपको यहाँ पे स्क्रीन टाइम वगैरह आप सब कुछ इसमें मैनेज कर पाओगे। बैटरी टेम्परेचर आप यहाँ पे देख पाओगे, यहाँ पे करोगे बैटरी टेम्परेचर और शेड्यूल भी आप यहाँ से सेट कर पाओगे। यहाँ पे आपको ऐप्स का सेटिंग मिल जाता है, जो ऐप्स लॉक डबल ऐप्स वगैरह आप कर पाओगे। एडिशनल सेटिंग की बात करें तो वही आपको मिल जाता है, डेट लैंग्वेज रीजन चेंज कर सकते हो। रीजन में आपको बहुत सारी इसमें लैंग्वेज मिल जाती जो कि आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। One hand mode, accessibility, full screen display, ये आपको सब कुछ इसमें देखने को मिल जाता है। और आपको यहाँ पे दिखाऊं तो स्क्रीन ऑन टाइम और स्पेशल फीचर्स का भी आपको इसमें अलग ही दिया गया है। यहाँ पे आपको गेम टर्बो मोड भी यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके बाद में आप वीडियो टूल बॉक्स की बात करें तो इसमें आपको ओल्ड वाला ही देखने को मिलता है, सेकंड स्पेस और M I U lab light mode भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। नीचे आप देख सकते हो आपको floating window, second space, M I U lab वगैरह लाइट मोड, आपको सारे स्पेशल फीचर्स में ये ऑप्शन मिल जाएंगे। उसके बाद में आपको मी अकाउंट और गूगल स्कैन प्राइवेसी लोकेशन जो आपको इसमें सब कुछ मिलेगा। अब बात कर लेते हैं थोड़ी इसकी कैमरा क्वालिटी के, तो आपको यहाँ पे देख सकते हो फ्लोटिंग विंडो भी मिल जाता है जो कि प्रॉपरली वर्किंग है, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी आपको। तो इसकी थोड़ी कैमरा क्वालिटी की बात करते हैं। कैमरा क्वालिटी में आपको इसमें दिखा लेता हूँ कि मैन है जो आपको कैमरा क्वालिटी के रिगार्डिंग ही पूछते हो, तो आप देख सकते हो नॉर्मल मोड में मैं फोटो जैसे ही क्लिक करता हूँ तो क्लोज हो जाता है। तो आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पर जाना है और डिवाइस की इसकी सेटिंग में जाना है, कैमरा जो इसका वाटर मार्क है इसको आपको ऑफ करना है, क्योंकि यार जो भी रोम हमारी वाटर मार्क का बक्स है, उसके अलावा बाकी पिक्स में कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो फोटो क्लिक कर रहे हो, काफ़ी शटर स्पीड फास्ट है और आप यहाँ पे देख पाओगे क्वालिटी वगैरह काफ़ी बेहतर आपको इसमें मिलती है। उसके बाद में आपको मैं यहाँ पे एआई मोड का भी दिखा लेता हूँ। यहाँ पे एआई मोड पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी आप फोटो ले सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आप कैमरा क्वालिटी देख पाओगे, आपके सामने है तो काफ़ी बेटर आपको इसमें मिल रही है कैमरा क्वालिटी, इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं वीडियो क्वालिटी की, तो कौन सी मिल जाती है आपको, सेटिंग के अंदर जाओगे, यहाँ पे आपको मैं दिखा लेता हूँ तो आपको इसमें फोर के थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और आपको इसमें साठ एफ पी एस सबसे लो आपको one twenty P thirty F P S में मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी है इमेज स्टेबलाइजेशन, सारे फीचर्स आपको इसमें दिए गए। तो रोम में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वाटरमार्क का बग्स है और थोड़ा कंफर्टेबल वगैरह के लिए इशू है प्ले स्टोर का, बाकी इसके अलावा कोई फीचर्स नहीं। बाकी आपको MIUI के सारे इसमें फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो काफ़ी अच्छी रोम है, ठीक है। इसके अलावा आपको मैं इसका थोड़ा गैलरी का भी आपको दिखा लेता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो जूम इन जूम आउट वाला भी आपको इसमें फीचर्स दिया गया है, तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। और ऐप्स ओपनिंग की बात करूँ तो काफ़ी फास्ट है, कोई भी आपको इसमें दिक्कत वगैरह नहीं होगी। जैसे कि आप देख पा रहे हो आपके सामने ही मैं कर रहा हूँ सब कुछ, तो काफ़ी फास्ट एकदम इनेबल हो रहा है और सारे ऐप्स आपको इसमें अपडेट देखने वाले मिल जाते हैं, मतलब अपडेटेड मिलते हैं, आपको कोई भी अपडेट करना ना पड़ेगा, ऐप्स आप यहाँ पे देख पाओगे। तो काफ़ी एकदम क्लीन यूआई है। और आपको इसमें थोड़ा मैं थीम का भी दिखा लेता हूँ कि थीम में आपको इसमें कौन सी थीम देखने को मिल जाती है। तो आपको इसमें यार बहुत ज़्यादा थीम देखने को मिलती है नॉर्मल के मुकाबले। तो थीम स्टेज में आप जाओगे तो आपको मैं यहाँ पे दिखा लेता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाओगे, यहाँ पे आपको थीम्स की सेटिंग में चल के आपको दिखा लेता हूँ मैं।
यहाँ पे आपको इसको वापस इनेबल करता हूँ मैं थीम्स को। यहाँ पे यार ये मतलब यूआई है जो कुछ पता नहीं पड़ता है थीम्स का, ठीक है। तो आप यहाँ पे जाओगे अकाउंट्स के ऊपर और थीम्स के अंदर देखोगे तो आपको इसमें फाइव टाइप की थीम मिलती है जो कि डिफ़ॉल्ट, क्लासिक और ये आपको इसमें सब कुछ मिल जाती है। जो भी आपको पसंद है आप यहाँ इसमें इसमें इनेबल कर सकते हो। काफ़ी अच्छा यूआई है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ। चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।